हेलो स्टूडेंट्स, हमने B A B S C final year की बुक Linear Algebra स्टार्ट की हुई थी। अब तक हम फर्स्ट चैप्टर कर चुके हैं और सेकंड चैप्टर का भी कुछ कर चुके हैं हम काम। 2.1 या 2 तक हो चुका है हमारा ऑलमोस्ट 2 पॉइंट, हाँ 2.2 तक हो चुका है। उसके बाद का बेसिक Basis का टॉपिक हमारा स्टार्ट था। अब यहाँ तक की थ्योरम हमने कल की कर ली थी, ये वाली की थी लास्ट टाइम हमने एग्जिस्टेंस थ्योरम, एग्जिस्टेंस थ्योरम की थी। और इसके बाद देखो स्टूडेंट, एक तो है ये theorem, if S is equals to V one V two V N spans V then any N plus one vectors in V are linearly dependent. अगर कोई एन वेक्टर्स का सेट स्पैन कर रहा है इसको, तो इससे एक भी ज़्यादा वेक्टर वाला जो सेट होगा वो लीनियरली डिपेंडेंट ही जाएगा। एक ये थ्योरम है, एक ये है। If V is finitely generated, uh, vector space, then any two bases of V have same number, same number of elements. ये दोनों जब आप प्रूफ देखने बैठोगे ना, बिल्कुल सेम प्रूफ है। आप ये वाली थ्योरम मैं सिर्फ आप लोगों के भरोसे छोड़ रही हूँ, तो ये वाली थ्योरम आप अपने आप कर लेना, ये वाली और ये वाली सेम है, बिल्कुल सेम है, ठीक है। आज हम ये वाली थ्योरम देखते हैं, एक बार देखते हैं क्या है हमारे पास। If S is linearly independent and V does not belongs to set generated by S, then the set S union singleton V is linearly independent. S हमें कैसा दे दिया, लीनियरली इंडिपेंडेंट, और कोई एलिमेंट V दे दिया जो इससे जनरेट होने वाले सेट से बिलोंग नहीं करता। तो अगर ये बिलोंग नहीं करता तो जैसे ही मैं S के अंदर ये वाला सेट इंक्लूड कर दूंगी V वाला, तो वो सेट कैसा बन जाएगा, एल आई बनेगा। मतलब अगर V इनका लीनियर कॉम्बिनेशन नहीं है तो V को मैं एल आई वाले में इंक्लूड करें तो वो एल आई ही रहेगा, ठीक है, ये कहना चाह रहे हैं। अब देखो S हमने एज्यूम कर लिया किसके इक्वल है, V one V two V N वाले सेट के इक्वल। अब मुझे प्रूव किसको करना है, L I, S union V को, तो मैंने इसको एक नए सेट का नाम दे दिया टी। टी को मुझे एल आई प्रूव करना है। मैं उल्टा मान लेती हूँ कि टी कैसा सेट है, एल डी सेट है, ठीक है। अब टी एल डी है, वेक्टर्स कितने होंगे इसमें, एन ये वाले और एक ये, एन प्लस वन वेक्टर्स हो गए। एल डी सेट अगर है तो हमारे पास N plus one scalars exist करेंगे, A one A two A N और ए ले लिया वी के लिए, ठीक है। कैसे होंगे ये स्केलर्स, नॉट ऑल जीरो, और साथ में क्या होगा, इन स्केलर्स के साथ वेक्टर्स का लीनियर कॉम्बिनेशन जीरो के इक्वल जाएगा। A one V one plus A two V two plus up to A N V N plus A V is equals to zero, ठीक है। अब हम मान के चलते हैं अलग स्केलर तो मुझे यही दिखाई दे रहा है ना, ए वाला, तो मैंने एक केस लेके चला कि अगर ए मेरा ज़ीरो के इक्वल हो जाए, जैसे ही ए ज़ीरो के इक्वल हुआ, यहाँ वैल्यू पुट कर दो, क्या बन जाएगा, A one V one plus A two V two plus up to A N V N is equals to zero. और कंडीशन क्या चल रही है, अब ए तो ज़ीरो हो गया तो बचे कौन से स्केलर, ए वन से लेके ए एन तक के, ये सारे स्केलर्स कैसे हो जाएंगे, ये सारे नॉट ऑल ज़ीरो थे, तो अब ये बचे हुए कैसे हो जाएंगे, नॉट ऑल ज़ीरो।
अब ये linear combination V one V two V N का ज़ीरो के इक्वल है और ये A one A two A N not all zero है। तो ये क्या प्रूव कर रहे हैं? जैसे ही ये not all zero हुए स्केलर तो इन्होंने क्या किया? V one V two V N को कैसा बना दिया? लीनियरली डिपेंडेंट बना दिया। लेकिन हमें दिया कैसा है ये? ये वाले वेक्टर्स का सेट ये एस था ना एस हमें कैसा दिया? लीनियरली इंडिपेंडेंट कॉन्ट्राडिक्शन आ गई। इसका मतलब ए तो ज़ीरो के इक्वल नहीं है। ये चीज़ मैंने गलत मान ली है। ठीक है? अब मान के चलती हूँ कि if A is not equals to zero ठीक है? अगर ए ज़ीरो के इक्वल नहीं है तो मैं इस वी वाले टर्म को एक साइड रख दूँ, बाकी सारे टर्म्स को दूसरी साइड लेके जा सकती हूँ। फिर से ए मेरा क्या है? नॉन ज़ीरो स्केलर है। नॉन ज़ीरो स्केलर का हमेशा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स एग्जिस्ट करता है। तो ए इनवर्स से दोनों तरफ़ प्री मल्टीप्लाई कर सकती हूँ, कर दिया। उस ए को फिर नीचे लेके चले गए ए इनवर्स को। ठीक है, अब ये सारे स्केलर्स कैसे होंगे? Not all zero होंगे। अब यहाँ से क्या दिखाई दे रहा है? वी क्या बन रहा है? लीनियर कॉम्बिनेशन बना हुआ है किसका? V one V two up to V N का। ठीक है, जैसे ही we linear combination बना V one V two V N वाले एलिमेंट्स का तो वी कहाँ बिलोंग कर गया? एस से जनरेट होने वाले सेट के अंदर। क्योंकि एस से जनरेट होने वाला सेट का क्या मीनिंग है? कि इसमें वो सारे एलिमेंट्स हैं जो एस के लीनियर कॉम्बिने एस के एलिमेंट्स के लीनियर कॉम्बिनेशन की फॉर्म के हैं। और वी भी एस के एलिमेंट के लीनियर कॉम्बिनेशन की फॉर्म का बन गया तो वी इसमें चला गया। लेकिन हमें दिया क्या हुआ था कि वी तो इससे बिलोंग नहीं करता। कॉन्ट्राडिक्शन आ गई। ये बार बार कॉन्ट्राडिक्शन आ क्यों रही है? क्योंकि हम स्टार्टिंग में ही बिल्कुल फ़र्स्ट एजम्पशन हम क्या लेके बैठे थे कि टी कैसा है? एल डी है। ये एजम्पशन ही हमारी गलत आ रही है। इसका मतलब टी सेट जो हम एल डी लेके बैठे थे वो कैसा सेट है? एल I set है। प्रूव क्या करना था? यही करना था। ठीक है? ये वाली थ्योरम आप लोग देखोगे। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। ये है हमारे पास मैक्सिमल लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट। नाम से ही पता कर सकते हो कि कैसे इसकी डेफिनेशन बनी होगी। सबसे पहले तो सेट कैसा होगा? लीनियरली इंडिपेंडेंट होगा। उसके बाद मैक्सिमल मीन सबसे बड़ा एल I set. ठीक है, देखते हैं प्रॉपर क्या है। Let S be a subset of vector space V over F, then S is said to be maximal linearly independent subset of V. If no superset of S other than S itself is linearly independent. वही बात आ गई ना, अगर आप ये नाम ही समझ में आ रहा है तो डेफिनेशन तो इसी के अंदर ही है कि S कोई भी सबसेट लिया vector space V over F का, S को आप मैक्सिमल लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट कब बोलोगे? जब इसका कोई भी सुपरसेट, S का कोई भी सुपरसेट मीन्स S से बड़ा सेट जो S को कंटेन कर रहा हो वो एल आई ना हो। S को छोड़ दो बस, S अपना हर कोई हर एक सेट अपना खुद का सुपरसेट होता है ना, उस खुद वाले सेट को छोड़ के S से बड़ा कोई भी सुपरसेट अगर एल आई ना हो तो S कैसा बन जाएगा? मैक्सिमल लीनियरली इंडिपेंडेंट सबसेट। या S क्या बन जाएगा? सबसे बड़ा एल I subset किसका? वेक्टर स्पेस का। ठीक है, अब इससे, इस पे बेस्ड थ्योरम भी देख लेते हैं। If V over F is a finitely generated vector space then any maximal linearly independent subset of V is a basis of V. अगर फाइनाइटली जनरेटेड वेक्टर स्पेस है और उसके अंदर कोई मैक्सिमल लीनियरली इंडिपेंडेंट सबसेट पड़ा है तो वही मैक्सिमल वाला सेट कैसा बन जाएगा, Basis बन जाएगा। ठीक है, देखो एस हमने सेट ले लिया V one V two V N का, और कैसा लिया कि ये मैक्सिमल लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट है किसमें, वी में। अब हम शो क्या करेंगे, लीनियरली इंडिपेंडेंट तो हो गया, Basis मुझे प्रूव करना है ना इसको। Basis के लिए दो कंडीशन क्या होती है, एक तो एल आई प्रूव करना, दूसरा स्पैनिंग वाली चीज प्रूव करना। अब एल आई तो हो गया ऑलरेडी, मेरा प्रूव करना क्या रह गया कि we span हो रहा है किससे, एस से, मतलब वी किसके इक्वल है, एल एस के इक्वल है। अब एस क्या था, किसका सबसेट था, वी का था, और एल एस क्या होता है, सारे लीनियर कॉम्बिनेशन की कलेक्शन होती है। अब जितने भी एलिमेंट एस से आ रहे हैं वो वी से भी आ रहे हैं। अब एस के जितने भी लीनियर कॉम्बिनेशन पॉसिबल होंगे वो कहाँ जाएँगे, वी में ही चले जाएँगे, क्योंकि बेसिकली एलिमेंट आ कहाँ से रहे हैं, वी से ही आ रहे हैं। We vector space है, वेक्टर स्पेस के जितने भी लीनियर कॉम्बिनेशन पॉसिबल है वो सारे कहाँ, वी में ही जाएँगे। और लीनियर कॉम्बिनेशन की कलेक्शन है क्या, एल एस, तो एल एस भी कहाँ चला गया, वी में चला गया। अब मेरा प्रूफ क्या करना रह गया, एक सेट को मैंने दूसरे में कंटेन कर दिया, अब वी को कंटेन करवाना रह गया एल एस के अंदर। मतलब कैसे कंटेन होएगा ये वी एल एस के अंदर, आर्बिट्रेरी एलिमेंट we का उठाओ, कहाँ बिलोंग करवा दो, एल एस में। एल एस में कैसे जाएगा, आर्बिट्रेरी एलिमेंट we का उठाया और एस के एलिमेंट्स का अगर लीनियर कॉम्बिनेशन में, लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिखा गया तो वो कहाँ चला जाएगा, एल एस में चला जाएगा। ठीक है, अब हमारे पास एस क्या है, मैक्सिमम लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट है, तो हमने कोई ऐसा एलिमेंट we ले लिया कैपिटल वी से, कैसा लिया कि जैस, हाँ देखो अब मैक्सिमम लीनियरली इंडिपेंडेंट की डेफिनेशन क्या थी, इसका कोई भी सुपर सेट जो होगा वो एल आई नहीं हो सकता। अगर मैं इस वी को इसके अंदर इंक्लूड कर दूं तो वो एल आई तो रहेगा नहीं, एल डी बन जाएगा। तो मैंने इसको वी को इसके अंदर इंक्लूड किया तो वो सेट कैसा बन गया, एल डी बन गया। ठीक है, डेफिनेशन ही अप्लाई किया अभी तक सिर्फ। अब ये सेट अगर एल डी है तो मेरे पास इतने N plus one scalar exist करेंगे, कैसे होंगे, not all zero, और लीनियर कॉम्बिनेशन इनके साथ जीरो होगा। बिल्कुल पीछे वाली थ्योरम रिपीट हो रही है। अगर ए जीरो है तो मेरे पास क्या बन जाएगा, A one V one plus up to ये सारे जीरो हो जाएँगे, और ये A one A N up to सारे कैसे हो गए, not all zero. मतलब ये V one V two V N को क्या बना दिए, in not all zero scalar ने एल डी बना दिया, लेकिन वो हमें दिया कैसा हुआ है, एल आई दिया हुआ, कॉन्ट्राडिक्शन आई। ठीक है, अब फिर से वही बिल्कुल डिट्टो वही थ्योरम रिपीट हो रही है। इसका मतलब क्या होगा, A not equals to zero होगा, जैसे पीछे किया था ए वी को एक साइड पे लेके चलेगा, बाकी सारे टर्म्स दूसरी साइड लेके चले गए, बिल्कुल डिट्टो सारे स्टेप वही चल रहे हैं। तो यहाँ से अब क्या दिखाई दे गया, we linear combination किसका बन गया, एस के वेक्टर्स का। जैसे ही एस के वेक्टर का लीनियर कॉम्बिनेशन बना तो वी कहाँ चला जाएगा, एल एस में चला जाएगा, क्योंकि एल एस क्या है, एस के लीनियर कॉम्बिनेशन की कलेक्शन है सारी। तो वी आया कहाँ से था, कैपिटल वी से चला कहाँ गया? एल एस में चला गया। तो कैपिटल वी पूरा कहाँ कंटेन हो जाएगा? एल एस में, क्योंकि आर्बिट्रेरी एलिमेंट उठाया था ये तो हमने। तो एल एस को हमने वी में कंटेन पीछे करवाया था, वी यहाँ एल एस में कंटेन हो गया, तो क्या लिख सकते हैं? V is equals to L S. ठीक है, जैसे ही वी एल एस के इक्वल हुआ हमारे पास क्या बन गया? एल आई तो हमें दिया ही हुआ था, स्पैन हमने करवा दिया, तो एस क्या बन जाएगा? Basis बन जाएगा वी के लिए। नेक्स्ट देखो हमारे पास क्या है? मिनिमल जनरेटिंग सेट। जैसे पीछे वाले की डेफिनेशन हमने नाम से ही पता की थी, इसकी भी नाम से पता कर सकते हैं। पहला सेट कैसा होगा? जनरेटिंग होगा, जनरेट कर रहा होगा पूरे वेक्टर स्पेस को, और वो कैसा होगा? मिनिमल। मीन्स जो सेट सबसे छोटा हो और जनरेट कर रहा हो वेक्टर स्पेस को, तो वो कैसा बन जाता है? मिनिमल जनरेटिंग सेट। देखो प्रॉपर क्या है definition. A subset S of a vector space V over F is said to be, said to be a minimal generating set if S is generating set for V. V cannot be generated by any proper subset of S. एक तो जनरेट करे वो सेट V को, और इसका कोई भी सबसेट अगर V को जनरेट ना करे तो S क्या बन जाएगा? मिनिमल जनरेटिंग सेट, वही सबसे छोटा V को जनरेट करने वाला सेट। ठीक है, इसी पे ऊपर, इसी के ऊपर बेस्ड थ्योरम देखते हैं क्या है हमारे पास। A minimal generating set of finitely generated vector space V over F is always a basis of V. कि फाइनाइटली जनरेटेड वेक्टर स्पेस का जो मिनिमल जनरेटिंग सेट है हमारे पास वो कैसा होगा? Basis होगा। Maximal generating maximal L I set भी कैसा होता है? Basis. मिनिमल जनरेटिंग सेट भी कैसा होता है? Basis होता है। ठीक है, अब सबसे पहले हमने क्या लिया? वही एस सेट ले लिया V one V two V N का। इसको क्या बोल दिया? ये क्या है? मिनिमल जनरेटिंग सेट है किसका? वी का। अगर ये जनरेटिंग सेट है वी का, इसका मतलब वी किसके इक्वल हो गया? एल एस के इक्वल। और कोई भी प्रॉपर सबसेट इसका एस का वी को जनरेट नहीं करेगा by definition of minimal generating set. अब मुझे Basis के लिए प्रूव क्या करना होता है? एक तो V is equals to L S prove करना होता है, दूसरा क्या प्रूव करना होता है कि वो सेट कैसा हो? एल आई हो। अब V is equals to L S तो हो गया हमारा, प्रूव करना क्या रह गया? सिर्फ एल आई प्रूव करना रह गया अब हमारा। अब हमने उल्टा मान लिया, हमने मान लिया कि एस सेट कैसा है? लीनियरली डिपेंडेंट है। अब डिपेंडेंट की तो हमने बड़ी सारी डेफिनेशन पढ़ी हुई है, not all zero scalar वाली भी पढ़ी हुई है, कोई एक वेक्टर प्रीसीडिंग का लीनियर कॉम्बिनेशन वाली भी पढ़ी हुई है, या ये भी पढ़ी हुई है कि कोई एक वेक्टर क्या होगा, बाकी सारे बचे हुए वेक्टर्स का लीनियर कॉम्बिनेशन होगा। तो हमने इन्हीं में से एक डेफिनेशन लगा दी, कौन सी, कि we are हमने एस से लिया, क्योंकि एल डी है तो इसलिए मैं वी आर एस से ऐसा ले रही हूँ जो बाकी बचे हुए वेक्टर्स का लीनियर कॉम्बिनेशन है। तो इसका मतलब वी को मैं कैसे लिख पाऊंगी? A one V one plus A two V two plus up to A, यहाँ पे बस ध्यान रखना A R minus one V R minus one, और एक मिनट एक मिनट थोड़ी सी गड़बड़ मैंने क्या कर दी है, अच्छा देखो, इस स्टेप को एक मिनट के लिए भूल जाओ, ठीक है, पहले इस पे आ जाओ। We are को मैंने क्या बोला है, we one से लेके V R minus one comma V R plus one से लेके वी एन तक का लीनियर कॉम्बिनेशन है ये। तो we are को हम कैसे लिख पाएंगे, B one V one, B two V two plus up to B R minus one, V R minus one, यहाँ ध्यान रखना है, plus B R plus one, V R plus one, R वाला नहीं आना चाहिए यहाँ, we are क्योंकि इधर आ चुका है, ठीक है, ये होगा। अब हमने क्या किया, क्योंकि वी मेरा एल एस के इक्वल है, इसका मतलब अगर मैं कैपिटल वी से कोई आर्बिट्रेरी एलिमेंट लिखूँ लूँ तो वह एस के लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिखा जाएगा, क्योंकि स्पैन कर रहा है इसको। तो वी मैंने आर्बिट्रेरी एलिमेंट कैपिटल वी से लिया, पहले ये वाला स्टेप करना, उसके बाद ये वाला स्टेप करना, ऐसे कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। आर्बिट्रेरी एलिमेंट we से लिया तो V one V two V N के लीनियर कॉम्बिनेशन की फॉर्म में लिख दिया इसको, बीच में कहीं पे ए आर we are भी आएगा। अब इस we are की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो, कर दी पुट, और जो कॉमन आ रहा है we one से जो स्केलर कॉमन आ रहे हैं, we to से आ रहे हैं, ये इन सबसे जो भी आ रहे हैं कॉमन, यहाँ पे बस ध्यान रखना है हर जगह। बहुत सारी थ्योरम्स ऐसी हैं जहाँ पे ये वाली चीज़ यूज़ हुई है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बन गया, we linear combination किसका बन गया, we one से लेके V R minus one, V R plus one से लेके वी एन, मतलब इन एन माइनस वन वेक्टर्स का लीनियर कॉम्बिनेशन बन गया। इसका मतलब इन एन माइनस वन वाले वेक्टर्स ने, इन एन माइनस वन वेक्टर्स के सेट ने क्या कर दिया, वी को स्पैन कर दिया, क्योंकि आर्बिट्रेरी एलिमेंट इनके लीनियर कॉम्बिनेशन के फॉर्म में लिखा गया। अगर इसने जैसे ही स्पैन किया इसको, तो ये सेट है क्या, सबसेट है वी उसका एस का, तो क्या हो गया हमारे पास, एक सब एस के सबसेट ने वी को स्पैन कर दिया, लेकिन ये तो कॉन्ट्राडिक्शन आ गई। क्यों आ गई, क्योंकि मैंने एस को क्या बोला है वो है कि मिनिमल जनरेटिंग सेट है, it means ये सबसे छोटा जनरेटिंग सेट है वी का, इससे एक छोटा सेट हम ढूंढ ही नहीं सकते जो वी को जनरेट कर रहा हो। तो यहाँ कॉन्ट्राडिक्शन आ गई। कॉन्ट्राडिक्शन क्यों आई है, क्योंकि मैंने एज्यूम क्या किया था कि एस सेट कैसा है, एल डी है, इसका मतलब एस सेट कैसा होगा, एल आई होगा, एस के पास एल आई होने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो जैसे ही एस एल आई हुआ तो स्पैन तो वो ऑलरेडी कर ही रहा था। आगे इन्होंने बाकी यही चीज़ बताई है, आगे आगे आप फर्दर स्टेप जाते जाओगे ना तो प्रॉपर सेट जनरेट करते जाएंगे इसको, लेकिन एस तो मिनिमल जनरेटिंग सेट है, वही बात बताई है। तो यहाँ से ये क्या बन जाएगा, Basis बन जाएगा किसके लिए, वी के लिए। आज के लिए I think इतना सफिशिएंट होगा आप लोगों के लिए, काफ़ी हो गया भारी काम। उम्मीद करती हूँ समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप पूछ लेना। और कल के लिए हमारा जो टॉपिक रहेगा ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, Dimension of a vector space, extension theorem और एक ये थ्योरम। फिर उसके बाद आपका थोड़ा सा इजी पोर्शन आ जाएगा, एग्जाम्पल्स आ जाएंगे, ठीक है, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग आ जाएगा। दो एक लेक्चर तो एग्जाम्पल्स पे भी जाएंगे, फिर उसके बाद फिर से एग्जाम्पल्स हैं, फिर थ्योरम्स हैं। कोई बात नहीं, कर लेंगे, इंटरेस्टिंग है थ्योरम, ऐसी बोरिंग भी नहीं है, ठीक है स्टूडेंट। रिपीट करके देखना पड़े देख लेना, कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ लेना। Thank you students.